जब यहाल ही में सिड्नी क्रिकेट ग्राउन में तीसरा टेस्ट मैच खेला जा रहा है बेट्वीन इंडिया और अस्ट्रेलिया और उस मैच के दौरान जस्परीत बुम्रा और मुहमद सिराज पर रेशिस रिमार्क्स कसे गए किंके दौरा जो ग्राउन में कुछ लोग बैठे हुए थे एसा नहीं कि पहली बार हुआ है यह बहुत टाइम से होता रहा है पर हर चीज की कहते हैं एक सीमा होती है और जब घड़ा भर जाता है तब कुछ ना कुछ कड़ा कदम उठाना पड़ता है तो बहुत हो चुका यह हुमिलियेट करना कि इसको बॉड़ी शेम करना यह क्या दिखाता है यह आपकी मानसिक्ता की दुर्बल्दा को दिखाता है इट शोज यॉर वल्नेरिबिलिटी कि कितने वल्नेरिबल हुआ आप क्योंकि किसी की लॉजिकल अपीनियन किसी की लॉजिकल आर्गुमेंट को आ आप उसको शेम करते हो, उस पे रेशिस रिमार्क्स डालते हो, पर यह दिखाता क्या है, जो लोग यह करते हैं, उससे पता क्या चलता है, उनकी मान सकता, राइट, मेरे साथ भी हुआ था कुछ दिनों पेरे, जब एक बहुत बड़े देश भाक्त में मुझे बोला था, यह मेरे रंगरूप पे करिये नहीं, इसे मुझे फरक नहीं बड़ता वेका, बच्पन में बहुत चीज़े मैंने सुनी हैं, पर एक टाइम आया जैसे कुछ ऐसे लोग मेरे सामने आये, जिंग को देखने के बाद लगा कि, इस दे कर्मा विच मेक्स यो वेनरिल लाइफ, यह कार कैसा है, रंगरूप कैसा है, यह बाते कुछ माइने नहीं रखते हैं, क्योंकि मैंने बस ये बोला था कि भाई, आप गालियां देके, जो अपनी देश भक्ती प्रूफ कर रहे हो, किसी और की कंट्रे के लोगों को गाली दे रहे हो, उससे क्या पता चलता है, क्या अस्ट्रलियन क्रिकेटर्स तो ये करते ही आ रहे हैं, 2003 में, डैरेल लीमन ने एक श्रिलंक्तन क्रिकेटर को काला कर्स वर्ड यूज़ करके बुलाया था, 2006 में, डीन जून्स, डीन जून्स ने हाश्य मामला को टेररिस बताया था, कॉमेंटरी करते वक्त, और वो एर पे गया था, 2015 में, एक ऐस्ट्रलियन क्रिकेट टीम मेंबर ने, मुहिन अली को असामा बुलाया था, कब खतम होगा ये, कब खतम होगा ये, डीमीन करना एक दूसरे को, ऐसी चीज़े बोलके, यही नहीं, 1996 में, रोशन महानाब आप बोलते हैं कि, ग्लेन मैगरा, तो वोल्स, वन दे ग्रेटेस्ट फास बुलर, सेट कि सनर्ज जसूरे जो है, इस ब्लाक मॉंकी, तो उस्ट्रियन का तो हिस्ट्री और पास्ट ही एरा है, पर साथ-साथ, हमारे कुछ पढ़ोसी देश, मुहमद सर्फराज तो पिछले साल ही, 2019 में, एक साओध एफ्रिकन क्रिकेटर को सिरेशिस रिमार्क्स करते वे पाया गया, और उनको फिर बैन भी किया गया, तो यह जो कहान यह नहीं दोराई जा रही है, और यह कभी खतम नहीं होने है, जब तक एक कड़ा कदम नहीं उठाया जागा, यह खतम नहीं होगा, पर आज यह मौका है हमारे पास, क्योंकि मौ I think हमें नमस्कारम करके, हमें बोलना चाहिए सारे सारे Australian Cricketers को, tweet link description में है, सारे Australian Cricketers को नमस्कारम करके मैं बोलना चाहिए, कि बहुत हो चुगा, सिराज deserves apology, Australian Cricket Board, नमस्कारम, सिराज deserves apology, बोलते रही, जब तक वो spectators जो बैठे होते, देखे, COVID restrictions के वजए से, जो stadium की capacity थी 25% देख रहे हैं बस Sydney Cricket Ground में, लाइव, और वहाँ अगर कोई section of audience कुछ बोल रहा है, तो definitely उसकी video footage भी होगी, definitely उसकी audio clip भी होगी, और जब तक उनको सक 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 सजा नहीं मिल जाती, ये questions हमें पूछते रहने पड़ेंगे, और यही नहीं कि उनको बस cricket match से बैन कर दिये, हमें च साथ हैं, अगर हैं, तो comments में जरूर बताईएगा कि आपकी प्रतिक्रिया क्या है, comment box में जरूर बोलिएगा कि racism बहुत उचोगा, हिंदू हो या Muslim या Sikh हो या इसाई हमारे देश के किसी के भी खेलाफ, अगर आपने कोई ऐसर इमाग किया, तो पूरा देश खड़ा होगा, आपको क्या लगता है इस बारे में, जरूर बताईए, comment box में, मैं wait करूँगा, आपके comments, आपके reactions का, आपके retweets का, guys मैं चलता हूँ, एक ऐसे ही reaction में फिर से मिलूँगा, आप देख रहे हैं भी बोई, मैं हूँ अकाश, शब्बा, खेर, खोदा, हाफेस, अस्टे काल, र